Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो के दौरान हम सॉइल साइंस सब्जेक्ट के course title problematic soils and their management के next topic irrigation water quality के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो के दौरान सबसे पहले हम जानेंगे कि WATER QUALITY से हमारा क्या मतलब है और स्पेसिफिकली उसके बाद हम बात करेंगे IRRIGATION WATER QUALITY के बारे में। अब इरिगेशन के लिए वाटर की क्वालिटी कैसी हो, इसके एस्टिमेशन के लिए हम various type of criteria, classifications और जो standards यूज़ करते हैं उनके बारे में भी इस वीडियो के दौरान हम बात करने वाले हैं। साथ में मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो कोर्स टाइटल है problematic soils and their management, इसके प्रीवियस टॉपिक्स जो हैं उनके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए टॉपिक को सबसे पहले शुरू करते हुए जानते हैं कि WATER QUALITY होती क्या है। अब आपके दिमाग में आएगा कि भाई दिवाकर, वाटर की क्वालिटी WATER QUALITY होती है। हाँ ऑफ कोर्स, बट अगर इसकी पर्टिकुलर डेफिनेशन हम देखें तो वो क्या हो सकती है कि WATER QUALITY refers to physical, chemical and biological properties of water, physical, chemical and biological properties of water resources which determines their suitability for domestic, industrial and irrigation purpose. है ना, हम ऐसे ही फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ को देख रहे हैं जो कि, अ, हमें इसकी सूटेबिलिटी बताएगा। किस पर्पस से, कि हम उसे या तो डोमेस्टिक मतलब घरेलू कामों के लिए काम में ले सकते हैं उस पानी को, या फिर इंडस्ट्रीज़ के अंदर काम में ले सकते हैं, या इरिगेशन के पर्पस के लिए काम में ले सकते हैं, है ना। तो हम कहने का मतलब ये हुआ कि वाटर की क्वालिटी हमारे पर्पस पे डिपेंडेंट है कि भाई आपका पर्पस क्या है यूज़ करने का, है ना। अगर आप डोमेस्टिक या ड्रिंकिंग के पर्पस से या अलग कोई आपका पर्पस क्या है, है ना, या फिर आप इंडस्ट्रीज़ के अंदर उसे काम में ले सकते लेना चाह रहे हैं या इरिगेशन के पर्पस से काम में लेना चाह रहे हैं, तो उस तरह से हम उसकी वाटर की क्वालिटी को डिटरमाइन करते हैं। ओके, हमारा टॉपिक क्या है? हमारा टॉपिक है quality of irrigation water, है ना। तो इसकी डेफिनेशन ये हो सकती है कि characteristics of water supply, water supply that will influence its suitability for irrigation purpose. उसी का एक पार्ट हो गया quality of irrigation water. अब हम प्रॉपर्टीज़ पे फोकस करते हैं कि हमने जैसा लिखा कि कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना, ऐसी कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी जो quality of irrigation water को डिटरमाइन करेंगी, है ना। तो मेरे ख्याल से डेफिनेशंस तो समझ आई गई हैं आपको। अब हम थोड़ा सा जानेंगे कि इनके कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं। पैरामीटर्स भी ऐसे आप जान चुके हैं कि फिजिकल, केमिकल एंड बायोलॉजिकल, कौन से फिजिकल, कौन से केमिकल और कौन से बायोलॉजिकल पैरामीटर्स हैं जो कि डिटरमाइन करते हैं या जो कि इफेक्ट करते हैं quality of irrigation water को। ओके, वो नेक्स्ट स्लाइड में हम जानते हैं। उसके लिए उससे पहले अगर आप इसे नोट करना चाहें तो आप कर सकते हैं।
तो जैसा कि मैंने बताया कि वेरियस टाइप ऑफ पैरामीटर्स हैं जो कि हम काम में लेते हैं किसके लिए, जो कि हम चेक करते हैं वाटर की क्वालिटी के लिए, है ना। तो तीन तरह के पैरामीटर्स हैं, फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल। फिजिकल पैरामीटर्स के अंदर हम देख रहे हैं कि वाटर का कलर कैसा है, उसके अंदर उसका ऑर्डर यानी उसकी स्मेल वगैरह कैसी है। टर्बिडिटी, टर्बिडिटी मतलब क्या होता है? टर्बिडिटी मतलब कि कोई गंदगी वगैरह जिसके अंदर हम कह रहे हैं पानी के अंदर, जिसकी वजह से पानी क्लाउडी सा हो रहा है, है ना, मतलब ओपेक या कह सकते हैं कि अपारदर्शी हो रहा है, है ना। तो इस तरह से हम कह रहे हैं कि जो बिना माइक्रोस्कोप के ही हम उसके अंदर पानी के अंदर गंदगी देख सकते हैं, तो उसके लिए टर्म यूज़ करते हैं हम टर्बिडिटी, है ना। तो कलर, ऑर्डर, टर्बिडिटी, टेस्ट और हम देख रहे हैं सस्पेंडेड सॉइल पार्टिकल्स, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो हम किसके अंदर कंसिडर करते हैं, फिजिकल पैरामीटर्स के अंदर कंसिडर करते हैं। वहीं हम बात करें केमिकल पैरामीटर्स की तो वो हो जाएंगी टोटल सॉल्ट CONCENTRATION. सॉल्ट आप जानते हैं वेरियस टाइप ऑफ हम आयन्स की वजह से जो उनका CONCENTRATION है वो हम कंसिडर कर रहे हैं टोटल सॉल्ट के अंदर, है ना। तो टोटल सॉल्ट CONCENTRATION क्या है, उसका relative proportion of cation anion, मतलब समझ आ गया होगा, कैटायन मतलब पॉजिटिव आयंस और नेगेटिव आयंस का रिलेटिव प्रोपोर्शन क्या है, है ना, तो वो चीज़। और बीओडी यानी कि बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड और सीओडी यानी कि केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, है ना। तो ये दोनों फैक्टर्स भी अगर हम इसमें ही रख सकते हैं, किसमें, केमिकल पैरामीटर्स में। तो ये भी हम करते हैं, देखते हैं कि वाटर की क्वालिटी के लिए डिटरमाइनेशन के लिए काम में लिए जाते हैं। और वही तीसरा फैक्टर भी अगर हम देख लें तो वो है बायोलॉजिकल पैरामीटर। समझ आ गया होगा कि बायोलॉजिकल मतलब कौन सी, जिसमें बैक्टीरिया, वायरस वगैरह या एल्गी वगैरह जो हैं उनको हम देख रहे हैं, है ना। तो वो किसके अंदर आ जाएंगे, बायोलॉजिकल पैरामीटर्स के अंदर आ जाएंगे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस तरह से तीन मेन पैरामीटर्स होते हैं। लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि इरिगेशन के पर्पज़ के लिए जो हम वाटर की क्वालिटी देख रहे हैं तो उसके अंदर मेनली फिजिकल और केमिकल पैरामीटर्स को ही कंसिडर किया जाता है। बायोलॉजिकल पैरामीटर्स को हम डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए जो पानी यूज़ किया जाता है उसके अंदर कंसिडर करते हैं। तो इस तरह से हमने जाना कि वेरियस टाइप ऑफ पैरामीटर्स क्या हैं। ओके, तो चलिए अब अपने मेन टॉपिक के ऊपर आते हैं जो कि है criteria of suitability of water for irrigation. यानी कि ऐसे कौन-कौन से क्राइटेरियाज हैं जो कि एस्टिमेशन के लिए काम में लिए जाते हैं IRRIGATION WATER की क्वालिटी के, है ना। तो देखिए बहुत सारे अलग-अलग तरह के क्राइटेरियाज हो सकते हैं, 10 से 11 हो सकते हैं, लेकिन हम कौन-कौन से क्राइटेरियाज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं तो हम सबसे पहले जानेंगे कि total concentration of soluble salts यानी कि TSS, total soluble salts, इसे हम ec, ec मतलब electrical conductivity, इसके रूप में समझेंगे। उसके बाद हम समझेंगे कि relative proportion of sodium, sodium एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है जो कि सॉइल की क्वालिटी को डिटरमाइन करता है, है ना। तो उसके एस्टिमेशन के लिए SAR यानी कि sodium absorption ratio, उसे जानेंगे। उसके बाद हम जानेंगे कि SSP, single superphosphate नहीं, Soluble sodium percentage, soluble sodium percentage और तीसरा क्राइटेरियन भी जानेंगे जो कि है residual sodium carbonate. ओके, तो इन तीन क्राइटेरियन को भी समझेंगे हम और उसके बाद हम देखेंगे कि concentration of boron and concentration of chloride and nitrate in irrigation water, कि भाई अलग-अलग ये जो तीन और एलिमेंट्स हैं या हम कहें आयंस हैं, तो इनकी प्रेजेंस किस तरह से डिटरमाइन करती है IRRIGATION WATER QUALITY को, तो वो अब हम जानने वाले हैं। ओके, तो चलिए सबसे पहले क्राइटेरिया के बारे में बात करते हैं जो कि है total concentration of soluble salts in irrigation water, यानी कि TSS, जिसे शॉर्ट में कह रहे हैं टोटल SOLUBLE SALTS, है ना। अब सॉल्ट्स क्या होते हैं, आप जानते हैं कि कैटायन और एनायन के बीच में आयनिक बॉन्ड होता है तो उससे ही सॉल्ट बनता है। अब ये जो सॉल्ट हैं पानी के अंदर जब डिस्पर्स्ड होंगे या घुले हुए होंगे तब उस कंडीशन में हम देखेंगे कि उन्हीं की वजह से तो क्या होगी, पानी की कंडक्टिविटी होगी, वाटर कंडक्टिविटी होगी, है ना। आप जानते हैं जैसे कि जो डिस्टिल वाटर होता है उसके अंदर हम किसी भी तरह की हम देखते हैं इम्प्योरिटी या आयंस नहीं होते, इस वजह से वो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी नहीं शो करता। वैसे ही हम कहें अगर उसमें कितने अलग-अलग तरह के आयन प्रेजेंट हैं वो डिसाइड करेंगे कि उसकी कंडक्टिविटी क्या है। यानी कि हम अगर देखना चाहते हैं कि पानी में कितने आयंस हैं या टोटल SOLUBLE SALTS हैं, तो उसके लिए हम क्या डिटरमाइन करेंगे, हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी डिटरमाइन करेंगे, है ना, क्योंकि इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कंप्लीटली डिपेंडेंट है किसके ऊपर, SOLUBLE SALTS के ऊपर, SOLUBLE SALTS में भी आयंस के ऊपर, है ना। तो वही यहाँ लिखा है कि there is a direct correlation between the between the salt content and electrical conductivity. इसी मतलब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, सॉल्ट्स या आयंस ज़्यादा होंगे तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी ज़्यादा होगी, है ना। So that is it increases with salt content. Clear है। अब नेक्स्ट ये देखिए ec की जो यूनिट है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की यूनिट आप जानते ही होंगे वैसे तो, साइमेंट्स पर मीटर, माइनस वन लगा है, साइमेंट्स पर मीटर जो है इसकी यूनिट होती है। अब देखिए इस ec के बेसिस पर, है ना, ec के बेसिस पर हम क्या देख रहे हैं कि अलग-अलग क्लासेस डिसाइड करी गई हैं। चार WATER QUALITY की क्लासेस हैं। अब इन क्वालिटी के अंदर, इन क्लासेस के अंदर क्या लिखा गया है कि जैसे कि मान लीजिए C one, C two, C three and C four. अभी जो क्लासेस हैं ये हम एक तरह से रिमार्क दे देते हैं इनको कि कौन सी पानी, कौन सी क्लास का पानी काम में लिया जा सकता है इरिगेशन में और कौन सा नहीं लिया जा सकता। कैसे डिसाइड की गई है ये, on the basis of EC। Clear है। अब देखिए ec के अंदर भी हम देख रहे हैं कि साइमेंट्स पर मीटर जो हमारी यूनिट है ना, उसको हम मिली साइमेंट्स पर मीटर भी ले सकते हैं, माइक्रो साइमेंट्स पर मीटर भी ले सकते हैं, डेसी साइमेंट्स पर मीटर भी ले सकते हैं। अगर आप साइंस अच्छे से पढ़ के आए हैं अब तक अपनी ज़िंदगी में तो इन चीज़ों को समझते होंगे आप, है ना। माइक्रो मतलब ten to the power six के रूप में हम लेते हैं, माइनस सिक्स के रूप में, है ना, मिली के अंदर ten to the power minus three के रूप में लेते हैं, डीसी के अंदर टेन के रूप में कंसिडर करते हैं। तो उसी तरह से हम कह रहे हैं कि ये जो ईसी है यहाँ हमने मिली साइमेंट्स पर मीटर के रूप में कंसिडर करी है, ध्यान रखिएगा। इसलिए यहाँ डाटा लिखा गया है सी वन क्लास के अंदर ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव, ओके, और सी टू जो क्लास है उसके अंदर ट्वेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव तक ईसी होती है। और अगर वाटर की ईसी जो है electrical conductivity सेवेंटी फाइव से टू टू फाइव तक है तो उसे हम क्लास थ्री कंसिडर करते हैं, और टू टू फाइव से ज़्यादा है या मतलब फाइव हंड्रेड के बीच में है तो उसे सी फोर कंसिडर करते हैं। वैसे तो आप ध्यान रखिएगा टू टू फाइव से अगर ज़्यादा होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी तो उसे हम सी फोर क्लास के अंदर कंसिडर करते हैं। आगे बात समझ में। अब ध्यान रखिएगा आप इसे कि मिली साइमेंट्स पे मैंने जोर इसलिए दिया है क्योंकि आप कुछ बुक्स में, कुछ नोट्स में आप जब पढ़ेंगे तो वहाँ आपको ये 250, 250 से 750 और इस तरह से बड़ा अलग तरह का डाटा भी देख सकते हैं आप, तो वहाँ यूनिट चेक करिएगा आप। यहाँ मैंने मिली साइमेंट्स पर मीटर ग्रुप में यहाँ डाटा लिखा है, ओके। और रिमार्क किस तरह से हम क्या कहते हैं, अगर सी वन क्लास है तो उसे हम कैन बी यूज सेफली, उसे इरिगेशन के लिए आसानी से काम में लिया जा सकता है। सी टू क्लास है तो उसे यूज़ तो कर सकते हैं लेकिन मॉडरेट लीचिंग के साथ, मतलब सॉइल के अंदर आयंस, कुछ आयंस नीचे चले जाने चाहिए तब उसे काम में ले सकते हैं। सी थ्री और सी फोर क्लास जो है वो अनसेटिस्फैक्ट्री है, इसे हम काम में नहीं लेते, किसके लिए, इरिगेशन के पर्पज़ के लिए, है ना। तो can not be use for the irrigation purpose, clear है। तो इस तरह से हमने देखा पहला क्राइटेरिया जो कि है total concentration of soluble salts, T S S, okay. आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं। चलिए सेकंड क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है relative proportion of Na, मतलब सोडियम। भाई सोडियम एलिमेंट में ऐसी क्या खास बात है जिसका, जिसकी वजह से इसका क्राइटेरिया अलग से पढ़ा जा रहा है। अच्छा, पहले तो सबसे पहले ही मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जैसे हमारा कोर्स टाइटल है problematic soils and their management, तो सॉइल्स के ऊपर फोकस्ड है, लेकिन टॉपिक चल रहा है इरिगेशन वाटर, ऐसा क्यों? IRrigation water quality, ऐसा क्यों? वाटर क्वालिटी और सॉइल का क्या रिलेशन है? ध्यान रखिए कि इरिगेशन वाटर की क्वालिटी कैसी होगी वो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं, डिसाइड कर रहे हैं कि हमारी जो सॉइल है उसके अंदर अवेलेबल आयंस वगैरह क्या हैं, कैसे हैं, है ना, कितने हैं। तो कहने का मतलब ये इस तरह से इंटरलिंक्ड हैं, है ना, इसीलिए तो इस कोर्स टाइटल के अंदर हम इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, है ना। कोई बड़ी बात नहीं बताई मैंने वैसे तो, बट फिर भी ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। लेकिन अब हम देख रहे हैं फोकस है सोडियम के ऊपर। सोडियम के अंदर ऐसी क्या खास बात होती है, तो मेरे ख्याल से आप जानते होंगे कि सोडियम का जो आयन है वो रेडियस उसकी ज़्यादा होती है, तो वो आयन अगर सॉइल की सरफेस पे होता है तो वो रिपल्शन दिखाता है उसके अंदर। रिपल्शन मतलब प्रतिकर्षण दिखाता है अलग-अलग सॉइल के पार्टिकल्स में, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि सॉइल के पार्टिकल डिस्पर्स्ड होते हैं, एक दूसरे से दूर दूर हटने लगते हैं, है ना। तो उस वजह से क्या होता है, सॉइल की परमिएबिलिटी इफेक्ट होती है। परमिएबिलिटी इफेक्ट होती है तो इससे मतलब परमिएबिलिटी कम हो जाती है। सॉइल के अंदर एयर एंड वाटर का जो फ्लो है वो डिस्टर्ब होता है, बल्कि ख़राब हो जाता है। तो कहने का मतलब ये हुआ सोडियम जो है सॉइल के अंदर ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अगर वो ज़्यादा होगा तो वो दिक्कत करेगा, soil permeability में दिक्कत करेगा, है ना। समझ आई आपको ये बात? तो कहने का मतलब ये हुआ, इसलिए हम पढ़ते हैं किसको, relative proportion of sodium in irrigation water also. Why? क्योंकि भाई अब सॉइल के अंदर हम देख रहे हैं कि सोडियम किस हिसाब से है और हम अपने IRRIGATION WATER में भी सॉइल सोडियम कितना दे रहे हैं वो हमें पता होना चाहिए ना। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इस क्राइटेरिया को भी पढ़ते हैं। उसमें सबसे पहली चीज़ जो पढ़ते हैं वो है SAR, जिसे हम कहते हैं sodium absorption ratio. ठीक है, अब sodium absorption ratio क्या है, देखिए समझ आ गया होगा आपको मेरे ख्याल से। सॉइल की सरफेस पे सोडियम कितना ऑब्जॉर्ब हुआ हुआ है, है ना। अब सोडियम कितना ऑब्जॉर्ब हुआ है वो हम किससे कंपेयर करें, बाकी कैटायन से, बाकी पॉजिटिव आयन से। कौन होते हैं दूसरे बाकी कैटायंस, तो हम देखते हैं calcium and magnesium. Calcium magnesium वगैरह कितने हैं तो उसके ऊपर डिपेंडेंट होता है, है ना। तो आगे बात समझ में, तो इसके लिए हम क्या कह रहे हैं, sodium absorption ratio देख रहे हैं। रेशो, रेशो मतलब दो चीज़ों का डिवाइड है, किस किस का, तो हम देख रहे हैं सोडियम के आयंस कितने हैं और दूसरा हम देख रहे हैं कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन कितने हैं। ठीक है, इसका एक फॉर्मूला बनाया गया है जो कि S A R is equals to N A का कंटेंट। अच्छा, एन ए प्लस और इन सारे आयंस की हम कंसनट्रेशन किस में देख रहे हैं, तो मिली इक्विवेलेंट पर लीटर के रूप में इसकी यूनिट देखी जाती है। तो लेकिन रेशो SAR की कोई यूनिट नहीं होगी क्योंकि रेशो है ये तो, है ना। लेकिन एन ए प्लस इन आयंस की क्या यूनिट होगी तो वो मैं बता रहा हूँ, मिली इक्विवेलेंट पर लीटर के रूप में होती है। ये फॉर्मूला अच्छे से आप याद रखिएगा, जे आर एफ एग्जामिनेशन वगैरह में और बहुत सारे अलग अलग एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, जल्दी से अगर इसकी हम डेफिनेशन पढ़ लें तो देखिए, the tendency of sodium to increase its proportion, अपने हिस्सेदारी बढ़ानी है इसको, on the cation exchange side, जहाँ वो अलग अलग कैटायंस अवेलेबल हैं, is estimated by the ratio, इस रेशो के रूप में हम इसे पढ़ते हैं, sodium content to the calcium magnesium in the irrigation water, और IRRIGATION WATER के अंदर इसे पढ़ते हैं। आई बात समझ में? SAR किसके लिए निकाल रहे हैं हम? IRRIGATION WATER के लिए निकाल रहे हैं। क्यों? ताकि हम ये पता, हमें इतना ध्यान हो कि हमारी सॉइल के अंदर सोडियम कंटेंट वगैरह किस हिसाब से है, उस हिसाब से, है ना। तो अब इसके बेसिस पे हम वाटर को हम किस तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं, चार क्लासेस के अंदर। कैसे? सी वन, मतलब इस तरह से ये जो चार क्लासेस हैं उसमें क्या होगा, अगर SAR की वैल्यू ज़ीरो टू टेन है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, नो हैज़ार्ड, आराम से काम में लो। टेन टू एटीन है तो उसे थोड़ा मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस काम में ली जाएँ सॉइल में, तब काम में लिया जा सकता है इस तरह का वाटर। और एटीन टू सिक्सटीन या सिक्सटीन से ज़्यादा है तो ये अनसेटिस्फैक्टरी है, इरिगेशन के लिए इसे काम में नहीं लेंगे। ठीक है, आई बात समझ में। एक छोटी सी चीज़ और बताना चाहूँगा मैं कि 1981 के अंदर सोरेज नाम के साइंटिस्ट ने SAR यानी कि sodium absorption ratio के अंदर थोड़ा सा करेक्शन किया, या हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा चेंज किया। सोरेज का कहना है मेरे हिसाब से यही है कि अब ये जो sodium absorption ratio के अंदर हम सिर्फ सोडियम और कैल्शियम मैग्नीशियम को ही कंसिडर कर रहे हैं, ध्यान इसमें एक चीज़ और फोकस करनी चाहिए जो कि वो हो सकती है कि सोडियम मैग्नीशियम किस पे डिपेंडेंट है, कार्बोनेट एंड बाइकार्बोनेट्स के ऊपर, है ना, क्योंकि बाइकार्बोनेट एंड कार्बोनेट एनायन है, वो जुड़ जाते हैं सोडियम कैल्शियम के साथ, वो नीचे उसको ले जाते हैं, मतलब लीचिंग हो सकती है या स्टेबल हो सकते हैं उसके साथ वो। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो एडजस्टेड SAR है, एडजस्टेड SAR का अपना एक अलग फॉर्मूला होता है, तो उसके अंदर हम CONCENTRATION और भी ऐड मतलब उसमें लिखते हैं, वो बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट को भी कंसिडर करते हैं। उसके बेसिस पे ये CRITERIA जो है थोड़ा अलग हो जाता है, है ना, इसका डाटा थोड़ा अलग हो जाता है। वो डाटा मेरी कोशिश है कि नीचे स्क्रीन के ऊपर, मतलब यहाँ स्क्रीन के ऊपर नीचे अवेलेबल है, आप उसे नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था SAR, जिसे हम कह सकते हैं sodium absorption ratio, ठीक है, ओके, आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट CRITERIA के बारे में बात करते हैं जो कि है residual sodium carbonate. अब आप इसका जब फॉर्मूला देखेंगे, RSC का फॉर्मूला देखेंगे, तो आप देखेंगे कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट जो आयंस हैं उसमें से माइनस किया गया है कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयंस को। तो residual sodium carbonate के फॉर्मूले में सोडियम तो है ही नहीं, है ना। क्यों ऐसा हम देख रहे हैं कि RSC वैल्यू हम क्यों निकाल रहे हैं, समझिए कि कार्बोनेट और जो बाइकार्बोनेट्स हैं उनका अमाउंट जो है उसमें से हम माइनस कर रहे हैं कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन को, है ना। मतलब जैसे कि मान लीजिए, इसे एक एग्जांपल के रूप में समझें कि कैल्शियम कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट्स मान लीजिए टोटल मिला के ट्वेंटी हैं और हम देख रहे हैं कैल्शियम और मैग्नीशियम टेन है, तो ट्वेंटी माइनस टेन बचे कितने, टेन। तो अभी जो पीछे बचे हुए टेन हैं, ये जो आयन कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट हैं वो बॉन्ड बनाएंगे किन के साथ, सोडियम के साथ। समझ आया? मैं ये कहना चाहता हूँ ट्वेंटी माइनस टेन में से जो टेन है वो तो कैल्शियम मैग्नीशियम के साथ बॉन्ड बना रहे हैं और बचा हुआ जो अमाउंट है कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट का, ट्वेंटी माइनस टेन में से जो बचा हुआ टेन है, ये जो अमाउंट है वो वास्तव में एक तरह के रेजिड्यू के रूप में हम कह रहे हैं, तो ये सोडियम के साथ अपना कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट आयन बनाएगा, कार्बोनेट या, है ना। तो ये कहने का मतलब ये हुआ, इसलिए हम इसको डिटरमाइन करते हैं residual sodium carbonate को। आया समझ में? इसे हम RSC short form में कह रहे हैं। अब ये है आयन का CONCENTRATION ही, इसलिए हम इसे मिली इक्विवेलेंट पर लीटर के रूप में यूनिट होती है इसकी, और इसकी वैल्यूज़ आप देख सकते हैं, अगर 1.25 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से कम है तो इसे यूज़ किया जा सकता है सेफली इरिगेशन के पर्पज़ से। 1.25 से 2.5 के बीच में है तो इसे कुछ मैनेजमेंट के साथ में यूज़ कर सकते हैं, और 2.5 से ज़्यादा है तो हम इसे सूटेबल नहीं है या अनसूटेबल है किसके लिए, इरिगेशन के पर्पज़। ओके, क्लियर है, आ गया होगा आपको समझ में RSC, residual sodium carbonate, है ना। एक चीज़ देखिए, मैंने ऊपर लिखा है SSP, soluble sodium percentage, वो वास्तव में हम देखते हैं सॉइल के पर्पज़ से कैलकुलेट किया जाता है। वो, वो भी एक तरह से बस सोडियम का आयन का
परसेंटेज है कंपेरेटिव टू अदर कैटायंस, है ना, कि बाकी कैटायंस क्या हैं उसके हिसाब से एक परसेंटेज निकाला जाता है कि भाई सोडियम का परसेंटेज अपॉन में टोटल सारे कैटायंस इंटू हंड्रेड, है ना, तो वो सॉइल, सॉइल के लिए निकाला जाता है। लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं IRRIGATION WATER QUALITY के लिए, तो वो क्राइटेरियंस की ही बात कर रहे हैं। तो इसलिए हमने आज दो सोडियम से रिलेटेड क्राइटेरिया पढ़े, SAR और दूसरा residual sodium carbonate. ओके,
तो चलिए नेक्स्ट क्राइटेरिया के बारे में बात करते हैं जो कि है BORON CONCENTRATION। अब देखिए BORON का CONCENTRATION तो वैसे तो बहुत कम, यानी पीपीएम के अंदर, पार्ट्स पर मिलियन के अंदर देखा जाता है, पर इसकी एक पर्टिकुलर अमाउंट से अगर ये ज़्यादा हो जाता है तो प्लांट में उसकी टॉक्सिसिटी हो जाती है। टॉक्सिसिटी से अलग-अलग डिफेक्ट्स या कह सकते हैं पौधे में प्रॉब्लम देखी जाती है, है ना। तो यानी हमारा इरिगेशन जो वाटर है उसके अंदर पर्टिकुलरली हम देख रहे हैं उसकी, अ, जो क्वांटिटी है वो लिमिटेड ही होनी चाहिए, है ना। अब ये जो क्वांटिटी है ये डिपेंड कर रही है कि हमारी क्रॉप कैसी है, है ना। जैसे कि अगर हमारी BORON सेंसिटिव क्रॉप है या सेमी टॉलरेंट है या अच्छी टॉलरेंट क्रॉप है, BORON का CONCENTRATION टॉलरेंट कर सकती है क्रॉप है, तो इस तरह से अलग-अलग क्रॉप्स के लिए हम इनका अमाउंट देखते हैं, अलग-अलग देखते हैं, है ना। वाटर की क्वालिटी इस तरह से अलग-अलग देख सकते हैं, जैसे कि लो ग्रेड का मीडियम, हाई या वेरी हाई BORON CONCENTRATION के बेसिस पे, है ना। तो आप देखिए सेंसिटिव क्रॉप्स के अंदर अगर लेस देन पॉइंट थ्री थ्री, अ, हम देख रहे हैं पीपीएम, है ना, पार्ट्स पर मिलियन CONCENTRATION होना चाहिए BORON का। वहीं मीडियम के अंदर पॉइंट थ्री थ्री से ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन तक होना चाहिए, हाई के अंदर ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन से वन तक हो सकता है, और वेरी हाई कंडीशन के अंदर वन से ज़्यादा होगा, ठीक है। सेमी टॉलरेंट क्रॉप्स जो है उनके अंदर लेस देन पॉइंट सिक्स फाइव है, मीडियम कंडीशन के अंदर पॉइंट सिक्स फाइव सेवन है, और वन टू टू है हाई के लिए, और टू से ज़्यादा है वेरी हाई के लिए। वहीं हम टॉलरेंट क्रॉप की अगर हम बात कर लें तो वो है वन से कम है तो लो, वन टू टू है तो मीडियम, टू से थ्री है तो फिर उसे हाई, और थ्री से ज़्यादा है तो उसे हम वेरी हाई कंडीशन के अंदर कंसिडर कर रहे हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ, ये तो बड़बड़ बड़बड़ करके बोल दिया मैंने, लेकिन sensitive crops, semi tolerant crop और टॉलरेंट क्रॉप कौन कौन सी क्रॉप्स हैं तो उसका चार्ट मेरी कोशिश है यहाँ स्क्रीन के ऊपर अवेलेबल हो, अगर नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पीडीएफ अवेलेबल है वहाँ ऑफकोर्स वो चार्ट अवेलेबल है, आप चाहें तो देख सकते हैं कि कौन सी सेंसिटिव क्रॉप्स हैं BORON CONCENTRATION के लिए और कौन सी सेमी टॉलरेंट है और कौन सी टॉलरेंट है। ओके।
तो चलिए इस वीडियो के लास्ट क्राइटेरिया के बारे में भी जल्दी से बात कर लेते हैं, जो कि है CHLORIDE CONCENTRATION। अब देखिए, soluble salts which hinder plant growth have chloride content as one of the most numerous anion. मतलब CHLORIDE का कंटेंट जो अगर वाटर के अंदर ज़्यादा हो तो वो दिक्कत कर सकता है प्लांट्स के लिए, है ना। CHLORIDE बर्न ऐसी मतलब दिक्कतें हो सकती हैं प्लांट के अंदर। तो CHLORIDE का CONCENTRATION जो है वो हम कंपेरेटिवली निकालते हैं नाइट्रेट के साथ। तो देखिए CHLORIDE CONCENTRATION वही यूनिट तो वही होगी मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। तो हम देख रहे हैं CHLORIDE और नाइट्रेट का आयन का कंटेंट क्या है अपॉन में ओवरऑल एनायंस का कंटेंट क्या है। तो इस तरह से हम इनका CHLORIDE CONCENTRATION निकाल सकते हैं। अब इसके बेसिस पे हम वाटर को अलग-अलग क्लासीफाई कर सकते हैं कि लेस देन 4 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर है तो उसे हम एक्सीलेंट वाटर कह सकते हैं, 4 टू 7 है तो मॉडरेटली गुड कह सकते हैं, 7 टू 12 है तो स्लाइटली यूजेबल कह सकते हैं, और मोर देन 12 है तो not suitable for irrigation purpose के रूप में समझ सकते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि CHLORIDE CONCENTRATION और नाइट्रेट CONCENTRATION का अपना इंपॉर्टेंट रोल है किसके अंदर, इरिगेशन के WATER QUALITY को डिसाइड करने में। ओके, तो इस तरह से हमने आज पढ़े various type of criteria related to irrigation water quality. Okay, तो ये था हमारा आज का वीडियो, और हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर जो कुछ भी मैंने एक्सप्लेन किया है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। साथ में जैसा कि मैंने आपको बताया कि problematic soils and their management की और भी मैं टॉपिक्स पहले ही वीडियोस में कवर कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। साथ में साथ में अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह के वीडियोस के लिए जुड़े रहिएगा AGRICULTURAL STUDIES से।